बच्पन से लेके आज तक बहुत कुछ करता आया हूँ पर इन सब में खुद को ही कहां खोच पाया हूँ दोस्तों मेरा नम महिर पुजारा है मैं पब्लिक स्पीकर हूँ एंकर हूँ और ऐसा भी कह सकते हैं उबरता हुआ एक्टर हूँ मैं फार्मा कंपनी में काम करता हूँ पिछले पांच सालों से नौ बजे जाता हूँ और सामके छे बजे घर आता हूँ बचपन से ही एक तमन्ना थी दिल में कि नहीं यार मैं एक अच्छा एक्टर बन सकता हूँ मैं बहुत अच्छा एक्टर बन सकता हूँ कफी सारे प्रेंस देखें लेकिन कभी स्टेज पर जाने का मौका नहीं मिला फिर नौकरी की जद्वजहित में स्टेडीन यारिस की जद्वजहित में यह काम जरा छूटी गया था 2015 में जब हाइदराबाद में मुव हुआ तब पता चला कि यार तब याद आया कि यार ऐसा कुछ तो करना ही रह गया है लाइफ में फिर जाके समाहारा नाम के थेटर का एक पता चला फेस्बुक से एक प्ले के बारे में पता चला जाकर टिकेट्स बुक की और यहाँ पर आया एक था गदागर के वो प्ले था आज भी मुद्य याद है मैंने देखा और तब जाकर समाहारा के बाले में फोड़ा डीटेल में पता चला फिर उस दिन रात को नहीं सो पाया लगा कि नहीं अब मौका मिला है कुछ करने का यह चांस नहीं गवा सकते जाकर बेजिक वॉक्शॉप जॉइन किया काफी कुछ सीखा काफी नए लोगों से मिला लेकिन उसके बाद भी स्टेज पे आने का जो कीड़ा था वो अभी भी बहुत छटपटा रहा था तो सोचा कि नहीं कुछ और आगे करना है स्टेज पे आना है लोगों के सामने आना है फिर प्रोडक्शन औरियंटेड वॉक्शॉप जॉइन किया काफी मेहनत की दो महिने तक और एक प्ले का हिस्सा बनने का मौका मिला ताज महल का टेंडर यह म यह मैं नहीं बूलने बाला हूँ तो समाहारा मेरे लिए वो चीज है एक खुद को जानने की एक खुद को जानने का रास्ता है खुद को डिसकवर करने का रास्ता है that's what समाहारा means to me आगे जाके मैं कहां पहुचूंगा वो पता नहीं बट मैं इतना हम्मेशा ही लाइफ मे याद रखूंगा कि मेरी लाइफ की यह वो शुरुवात है कि जो मैं कभी नहीं बूल पाऊंगा और लास में इतना ही कहना चाहता हूं कि समाहारा थीटर फेस्टिवल आ रहा है आपके ही जैसे आर्टिस्ट हैं आपके ही जैसे लोग हम जो जौब करते हैं लेकिन एक इसमें काम किया है समाहरा फेस्टिवल में आपको यह मौका मिल रहा है कि आप हमारा हाड़ वक देखें प्लीज आईए हमें देखिए हमारा काम अप्रिशियेट कीजिए और हमें कुछ भी नहीं चाहिए और इसके अलावा आप अगर मानते हैं कि आप भी मेरी तरह एक्ट तरह आप है झाल झाल